Sethi साहब, ये नवाज शरीफ साहब इतने महीनों से लंदन में खामोश बैठे हैं, इधर मरियम नवाज लाहौर में खामोश बैठी हैं। ये अचानक यकायक क्या हुआ कि हुकूमत दोबारा से मुतहर्रिक हो गई और खान साहब ने पहले कहा हम हर सूरत में लेके आएंगे नवाज शरीफ को वापस, और फिर बहुत सी बातें हुई, मेडिकल रिपोर्ट्स पे भी हो रही हैं, वफाकी वुज़रा भी बात कर रहे हैं। ये हुआ क्या है जो एकदम उनको सूझी है कि जी अब नवाज शरीफ को वापस लेके आना है?
आपने सवाल तो बड़ा दिलचस्प पूछा और बड़ा टाइमली सवाल है ये कि क्या हो गया, एकदम जाग उठे कि कोई नवाज शरीफ साहब की तरफ से कोई थ्रेट आ गई है। और दिलचस्प बात यह है कि जब वक्त आया था इनको भेजने का तो उस वक्त तो सारे ये एक ही आवाज़ से बात कर रहे थे। इनकी जो पंजाब की मेडिकल बोर्ड्स थे इन्होंने बनाए, उसके अंदर इनकी जो मिनिस्टर साहबा हैं उन्होंने भी उसको ओके किया, ग्रीन लाइट दी। फिर इनके जो डॉक्टर हैं जो कि शौकत खानम को चलाते हैं फैसल साहब, उन्होंने भी ओके की। फिर काबीना के अंदर डिस्कशंस हुई, फिर सारी बातें हुई, फिर अदालतों में जाके ये बातें हुई, फिर ईसीएल से उतारा। तो गवर्नमेंट ने तो हर काम खुद किया था और जिम्मेदारी ली थी इस बात की। और आज कह रहे हैं जी कि वो सारा कुछ गलत हुआ, कोई साजिश थी, हमें तो पता ही नहीं चला हुआ क्या। और यहाँ तक तमकनत मिनिस्टर साहब ये कह रहे हैं कि वो डॉक्टर साहिबा जो यहाँ हैं, क्या नाम है उनका, यास्मीन राशिद साहिबा, और वो गायनोकोलॉजिस्ट हैं, उन्हें क्या पता था कि किस किस्म के ये प्रॉब्लम्स हैं।
यास्मीन राशिद।
ये भूल जाते हैं कि आधी काबीना इमरान खान साहब की वो काम कर रही है जिसके लिए उनकी कोई ट्रेनिंग ही नहीं है। मतलब है कि फवाद चौधरी साहब मिनिस्टर ऑफ टेक्नोलॉजी बने हुए हैं, <laughs> पता नहीं उनको कौन सी टेक्नोलॉजी का पता है, कौन सी इंजीनियरिंग डिग्री है उनके पास। इसी तरीके के साथ और साहब हैं बहुत सारे, अब मैं कहाँ नाम लूँ, एक एक करके नाम लेंगे तो फिर मसले बन जाएंगे। तो और इस किस्म की बातें शुरू हो गई हैं, एक दूसरे के गले पड़ गए हैं। वो कहता है जी उनकी गलती है, वो कहता है उनकी गलती है। अच्छा, अब बात यह है कि ज़ाहिर है इसके पीछे कुछ ना कुछ तो हो ही रहा होगा, आ, आ, क्योंकि ये तो नज़र आ रहा है ना कि ये कंफ्यूज हो गए हैं, तो कुछ चीज़ हुई है। वो क्या चीज़ हुई है? एक तो इन्होंने मरियम नवाज़ के ऊपर भी प्रेशर डाल दिया, वो भी उसकी भी कोई गुंजाइश नहीं थी, वो ऐसे ही आया ऐसे ही गया, अब चुप है। उसके बाद आ, जब उन्होंने कहा ठीक है मैं आती हूँ, फिर देख लिया क्या हुआ, आ, तो चुप हो गए हैं। अब ये शुरू हो गई बातें के लिए जी हम इश्तहारी डिक्लेयर करेंगे इनको, आ, हम इंटरपोल से राब्ता करेंगे, यूके गवर्नमेंट से राब्ता करेंगे। इन्होंने अपनी टर्म्स जो थी ऑफ गोइंग अब्रॉड, जो कंडीशंस लगाई गई थी उसको वायलेट किया है। देखें जी ये तस्वीरें उनकी, ये सड़क पे चल रहे हैं, आ, इसका ये मतलब है वो बीमार नहीं है, and so on and so forth.
तो बात यह है कि इसके जवाब में तो मियाँ साहब की तरफ से, उनके डॉक्टर की तरफ से आ गया ना कि हम हाई कमीशन को कहेंगे आके चेक कर ले और हमारे डॉक्टर से मिल रहे। और आज की खबर ये भी थी तमकनत कि वो कह रहे हैं सितंबर के अंदर वो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए अस्पताल जा रहे हैं फॉर हिज हार्ट प्रोसीजर्स। तो उनकी तरफ से भी कोई मेडिकल की तरफ से भी कोई जवाब आ गया। मगर हुआ यहाँ क्या है, हुआ ये है कि जब से मौलाना फ़ज़लुर रहमान हरकत में आए हैं तो इन्हों की टंगा खड़कनी शुरू हो गई है। उसकी वजह यह है ना कि मौलाना जब हरकत में आते हैं ना तो वो फिर आम सियासी जमात की तरह नहीं, क्योंकि उनके तो लाखों की तादाद में उनके सपोर्टर्स हैं, उनके फॉलोअर्स हैं, और वो एक इशारा करें और वो सारा इस्लामाबाद को टेक ओवर कर सकते हैं। इस किस्म का जज्बा है, मजहबी जज्बा इसी किस्म का होता है ना। तो अब मौलाना ने एक दफ़ा तो किया था ना धरना, और उस वक्त टांगें खड़क रही थी सबकी, फिर इन्होंने भाग दौड़ की और लोगों को समझाया और मौलाना के यहाँ लोग भेजे, कुछ इन्होंने भेजे, कुछ कहीं और से आ गए कि जी ना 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 जान दो जान दो। इन्होंने कहा कि हम डटे हुए हैं, तो दूसरी तरफ से कहा कि आप चले जाएं, हम इनका फ़ारग कर देंगे किसी स्टेज पे। वो फ़ारग नहीं हुए, मौलाना आ गए। मौलाना की बिस्त हो गई यार, इतने लोगों को लेके आए थे और हर को हर एक को कह रहे थे जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, हुआ कुछ नहीं। मौलाना भी बड़े अपसेट थे कि नून लीग ने साथ नहीं दिया, पीपल्स पार्टी ने साथ नहीं दिया और फरिश्ते भी नज़र नहीं आए, तो फिर हो क्या गया। तो अब फिर मौलाना हरकत में आ रहे हैं। तो जब मौलाना हरकत में आते हैं तो कंस्पिरेसी थ्योरी शुरू हो जाती हैं, साजिशी कहानियाँ।
साजिशी कहानियाँ।
ऊपर से ये कि अच्छा मौलाना पहले मिले इधर, फिर उधर मिले, फिर एपीसी की बात हुई, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ। वो डेटें थोड़ी सी पोस्टपोन हो रही हैं, मगर डेटें मिल तो रही हैं ना। ऊपर से आपको पता है वो फवाद चौधरी साहब एक बात कर गए जो कि लोगों के जहनों में बैठ गई है कि छः महीने आए ने, दिसंबर तक गवर्नमेंट को अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव करना पड़ेगा। और इमरान खान साहब ने खुद कह दिया अपने लोगों को कि भाई छः महीने के अंदर अंदर आप ठीक करें। तो ये छः महीने की घंटी जो है ना, ये कहीं ना कहीं बजती रहती है। अब वो छः महीने दिसंबर में ख़त्म हो रहे हैं, तो ये जितनी जल्दी दूर वो घंटी करीब आती जाती है उतनी ये नर्वस होते जाते हैं। अब वो नर्वसनेस की तो दो ही सोर्सेज हो सकती है ना, कि अगर मियाँ साहब हरकत में आ गए मौलाना के साथ तो फिर बचाव मुश्किल हो जाएगा ना। मौलाना तो बैठे हैं, मौलाना नाराज़ हैं कि मैं तैयार हूँ, आप लोग नहीं तैयार, पीपल पार्टी वालों, नून लीग वालों, आप लोग नहीं तैयार। और इसमें कोई शक ही नहीं है, वो कोई इधर फिसल जाता है, कोई इधर फिसल जाता है, कोई अपनी हुकूमत बचाने में <laughs> लगा हुआ है, कोई अपनी जायदाद बचाने में लगा हुआ है, ऐसी बातें चल रही है ना। तो अब सुनने में ये आया है, और इसमें किसी ने डिनाइल नहीं की कि मौलाना की और नवाज शरीफ साहब की टेलीफोन के ऊपर राब्ता हुआ। अब कुछ लोग कहते हैं मियाँ साहब ने फ़ोन किया है, कुछ लोग कहते हैं मौलाना ने फ़ोन किया है, कुछ लोग कहते हैं कि कुछ लोग बीच में डाल के उन्होंने करवाई ये बात। चले छोड़े किसने किया, बात तो हो गई।
और ये भी पता चल गया कि मियाँ साहब ने क्या बात की है, मौलाना को तसल्ली दी है कि मौलाना आप फ़िक्र ना करें, हम आपके साथ हैं, कुछ मसले हैं मगर आप फ़िक्र ना करें, अगर आपको कोई गलत फहमी है तो वो दूर हो जाएगी। मैं शहबाज को अभी कहता हूँ कि वो आके आपको मिले और कुछ आगे बात चलाते हैं, क्योंकि मेरा मियाँ साहब को समझ आ रही है कि ये मामला ऐसे ज़्यादा देर चल नहीं सकता। चुप भी रहना मुनासिब नहीं है, सड़कों पे आना कोविड के ज़माने में, मुहर्रम ये वो ये सब चीज़ चल रही है, गर्मी है, बारिशें हो रही हैं, वो भी कोई माहौल तो ठीक नहीं है ना सड़कों पे आने के लिए। मगर ये अब सब कुछ ख़त्म होने जा रहा है ना। वो हमें ये कहा जा रहा है कोविड जो है वो आखिरी दम में अब ख़त्म होने जा रहा है, नवंबर दिसंबर तक कोविड फारग, यही कहा जा रहा है हमें।
जी।
मौसम भी अच्छा हो जाएगा, छः महीने भी कंप्लीट होने को आ रहे होंगे, ठीक। तो मैं ये समझता हूँ कि थोड़ी गर्मी गर्म सर्दी गर्मी सर्दी शुरू हो रही है सियासी तौर पे। और मेरा ये तजज़िया है कि हुकूमत को भी परेशानी हो गई है कि एक तो नैब के बारे में अदालतें बड़ा सख्त रवैया अख्तियार कर रही हैं, आपने देख ही लिया। नैब इतनी जो कार्रवाई करती थी, बेलें रोक देती थी, ये करती थी, अभी इंक्वायरी स्टेज पर ही केसेस शुरू कर देती थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो ठीक ठाक खड़काया और सुप्रीम कोर्ट ने भी ठीक ठाक खड़काया, और मतलब है कि छोटी बात नहीं है। ऊपर से जिस जो छोटी अदालतों से नैब अपने काम करवाती थी, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स, वहाँ भी कुछ आपने देख ही लिया, कुछ जज हजरात को वीडियोज़ आ रही हैं, कोई वीडियोज़ जा रही हैं, वहाँ भी प्रेशर आ गया है। फिर कुछ जज हजरात जो हैं वो अपने आप को रिक्यूज़ कर रहे हैं कि जी हम नहीं ये केस सुनेंगे। ये बातें सारी चल रही हैं। नैब कमज़ोर हो गई है, मजबूत नहीं हुई। अदालतें जो हैं वो मजबूत होती जा रही हैं, कमज़ोर नहीं होती जा रही। जज हजरात एक एक करके खड़े होने शुरू हो गए हैं। तो जाहिर है हुकूमत तो परेशान होगी यार, ये तो सारा कुछ कंट्रोल इससे, तो ये क्या हो रहा है। और फिर मरियम साहिबा एक दफ़ा निकली हैं, चुप थी, उन उनका कोई इरादा नहीं था बात करने का या कुछ करने का, उनको प्रवोक किया गया, उनको तलब किया गया। जब वो तलब की तो फिर उन्हें जाना ही था ना, फिर आपने देख ही लिया क्या होगा। अब फिर अगर तलब करेंगे तो शायद इससे भी बड़ा मजमा हो जाए वहाँ। तो ये सोचना चाहिए ना इनको कि यार हम जो करने जा रहे हैं ये बैकफायर ही ना कर जाए। तो मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून और उनके साथियों के अंदर भी कोई थोड़ी सी जान आई है। और अब शहबाज शरीफ साहब के ऊपर बड़ा सख्त प्रेशर है और बिलावल के ऊपर बड़ा या जरदारी साहब के ऊपर प्रेशर है कि भाई अगर ऐसे ही काम चलता रहा तो काम नहीं चलेगा और ये पाँच साल गुजर जाएंगे और फिर उसके बाद आगे और पाँच साल ना गुजर जाएं। <laughs> जिस तरीके से फरिश्ते मदद करते हैं तो ये इसलिए अब हमने फरिश्तों को अपनी साइड पर लेना है। और वो तरीका एक ही है कि इनकी इनको किसी तरीके से बदनाम किया जाए ताकि फरिश्ते कहें यार ये बदनाम हो रहे हैं और हम भी साथ बदनाम हो रहे हैं, ऐसी तो दूर हो जाइए ना, कम अज़ कम अगर इधर नहीं तो न्यूट्रल हो जाइए। और भी कुछ सियासी तौर पर तब्दीलियाँ आने वाली हैं, कुछ कोई फरिश्ते इधर उधर होने वाले हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो closer to the end of this year. तो मियाँ साहब देख रहे हैं सारी बात और वो डिनाई भी नहीं कर रहे। और ये भी एक बात आपको बता दूं, अभी आपको पता है कि एक कोई पंद्रह बीस दिन पहले एक अफवाह चली थी कि मियाँ साहब लोगों को मिल रहे हैं लंदन में और उनसे पूछ रहे हैं कि मैं जाऊं वापस या ना जाऊं। हालांकि मियाँ साहब नहीं मिल रहे किसी को, ये मेरी चिड़िया की खबर है। जब मैंने ये खबर सुनी तो मैंने चिड़िया कहा जा यार पता करके आ मियाँ साहब की पूछते फिरते हैं। तो वो वापस उन्होंने कहा नहीं मियाँ साहब तो नहीं कुछ पूछ रहे, ये खबर चल रही है, ये अफवाह चल रही है। अब मैंने दिल में सोचा ये अफवाह कौन चला रहा है। अब दो सूरतें हो सकती हैं, एक तो नून लीग वाले खुद ही चला रहे हो और एक ये है कि गवर्नमेंट चला रही हो। नून लीग वाले खुद चला रहे हो गवर्नमेंट को डराने के लिए, और गवर्नमेंट जो है वो डर के मारे खुद चला रही हो ताकि इनको वापस लाया जाए और जेल में डाला जाए। तो ये मगर अफवाह चली चली ज़रूर, तो इस वजह से गवर्नमेंट नर्वस है। और गवर्नमेंट ने एक फ़ैसला किया है कि मरियम को और मियाँ नवाज़ ये बेसिक थ्रेट्स हैं और इनको टाइट करके रखना है। तो ये वो सारा कुछ हो रहा है इस वक्त। मेरा नहीं ख्याल अभी कोई इरादा है मियाँ साहब का वापस आने का, या कोई इम्कान भी नहीं है कि वो जल्दी वापस आ जाएंगे।
अच्छा सेठी साहब, ये तो आपने सारी बात बताई। अब मेरा अगला सवाल इससे ये निकलता है कि हुकूमत क्या वाकई संजीदा है मियाँ नवाज शरीफ को वापस लाने में या ड्रामा कर रही है? और अगर संजीदा है तो वो क्या रास्ता इख्तियार करेगी? क्योंकि बातें तो बहुत हो रही हैं कि जी उनको हम यूके की गवर्नमेंट को कहेंगे, और क्या वो कामयाब होगी हुकूमत?
गवर्नमेंट बिल्कुल संजीदा नहीं है।
अच्छा,
अगर संजीदा होती तो जाने ही ना देती। जाने दिया है कि चुप करके बैठो, हमें तंग ना करो। अब मियाँ साहब ने तो कुछ नहीं किया तंग करने के लिए। तो अब बात यह है कि ये काउंटर प्रेशर है। उधर से मौलाना और मियाँ साहब थोड़ा बहुत लगा रहे हैं प्रेशर, इधर से इन्होंने ये प्रेशर शुरू कर दिया, मरियम को बुला लिया, इधर मियाँ साहब के पीछे पड़ गए कि जी ये करेंगे वो करेंगे और उनका ये हो गया वो हो गया। बिल्कुल संजीदा नहीं है। वजह वजह यह है तमकनत कि अगर आज ये कामयाब हो जाते हैं किसी सिचुएशन में भी, इंटरपोल, यूके गवर्नमेंट, हालांकि केस है ही नहीं इंटरपोल के लिए, केस है ही नहीं यूके गवर्नमेंट के लिए, अगर चले for the sake of argument ये संजीदा है और ये कहते हैं वापस लेके आओ। मियाँ साहब अगर वापस आए ना तो ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ एयरपोर्ट पे, और मियाँ साहब ने भी फिर जहाज़ भरना है आपके साथ और मेरे साथ और सारे दुनिया के जो सहाफ़ी साथ ले लेंगे। और वो बेनज़ीर को आप भूल जाएंगे, जब बेनज़ीर साहब वापस आई थी ना, आपको याद होगा मुशर्रफ मुशर्रफ के ज़माने में, तो उनके लिए भी लाख बंदा पहुंच गया था एयरपोर्ट लेने के लिए उन्हें।
बिल्कुल याद है।
तो अब मियाँ साहब को भी लाख बंदा लेने के लिए चला जाएगा। आपने एक झलक तो देख ही ली ना, हाँ, मरियम जब निकली थी। तो अगर ये फैसला हुआ कि हमने लेने जाना है तो फिर मियाँ साहब जिस दिन आएंगे, अगर आए तो लोगों को ये रोकेंगे ना, जब लोग रोकेंगे तो खून खराबा का ख़तरा है, लड़ाई झगड़े, टीयर गैस, फलाना ढिंगड़ा, सारी दुनिया देखेगी इनका बिल्कुल। और फिर क्या करेंगे, लाके जेल में डालेंगे किसी जगह पे, फिर पकड़ के जाके जेल में डाल देंगे। आपका ख्याल है ये अब जुडिशरी जो है ये सब चुप करके देखी देखी जाएगी कि क्या हो रहा है? तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल कोई इरादा नहीं है, सिर्फ धमकियाँ हैं और इस वक्त कश्मकश जारी है।
आपने भी बात की है कि लाख बंदा जाएगा फिर एयरपोर्ट, तो पिछली दफ़ा तो मियाँ शहबाज शरीफ वो एयरपोर्ट का रास्ता भूल गए थे जब लोग इतने इकट्ठे हुए थे, तो इस बार उनको रास्ता याद रहेगा?
देखिए, <clears throat> रास्ता याद आवाम को होता है, मगर दिलाया भी जाता है, तलब भी किया जाता है, याद भी किया जाता है, हुक्म भी दिया जाता है। पिछली दफ़ा जब शहबाज शरीफ साहब चुप करके आ गए, वो शहबाज शरीफ साहब की सियासत ही नहीं है, पॉपुलर सियासत नहीं वो करते, वो नहीं चाहते कि लोग आएँ और लड़ाई झगड़े हों और ये हो और वो हो। वो तो कोऑपरेट करके, तआवुन करके फरिश्तों के साथ काम करना चाहते हैं। वो लड़ाई झगड़े शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल पसंद नहीं करते। वो कहते हैं टेबल के साथ बैठ के साजिश ज़रूर, मगर लड़ाई झगड़ा नहीं, सड़कों वाली सियासत नहीं। अलबत्ता नून लीग में अब लोग हैं, क्योंकि वो भी बड़ी रेडिकलाइज हो गई ना नून लीग भी तो। और आपने देखा मियाँ साहब ने लॉन्ग मार्चेस भी किए हैं, सब कुछ किया है। और अगर मौलाना साथ हों तो फिर सौ फीसद कामयाबी, ये मैं आपको लिख के दे दूँ। जिस दिन मियाँ साहब और मौलाना फजल इकट्ठे हो गए तो फिर आप समझें कि ये हुकूमत सर्वाइव नहीं कर सकती। मगर उनका इकट्ठा होना जो है उसके लिए और भी कुछ कंडीशंस हैं जो कि अब शायद किसी और प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी तो किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत सब कुछ चल रहा है। जब वो अंडरस्टैंडिंग टूट जाएगी एक साइड से या दूसरी साइड से, फिर नई नई कश्मकश शुरू होगी। एक बात बात मैं और आपसे कह दूं कि ये गवर्नमेंट नाअहल तो है, मगर इतनी इतनी बेवकूफ़ भी नहीं है। अब ये मिनिस्टर साहब जो हैं, इनके मुख्तलिफ मिनिस्टर साहब, वो गाली गलोच पे आ गए हैं नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़, यहाँ तक कि वाजिबुल कत्ल के भी,
मुल्क दुश्मन, फांसी दो, वाजिबुल कत्ल।
अच्छा, अब बात यह है कि ये क्यों क्या कहा जा रहा है? मेरा ख्याल है कि अगर इन्होंने एक्सट्रेडिशन की कोशिश की भी कि जी निकाला जाए वहाँ से, तो ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, वहाँ की अदालत को मियाँ साहब के वकील दिखा देंगे कि जी ये तो मुझे मेरी जान लेने को फिर रहे हैं, और अंडर ब्रिटिश लॉज वो कभी भी उनको वापस नहीं जाने देंगे। वो तो एक बंदा अगर एक्सट्रेडिशन ट्रीटी के अंदर वो क्रिमिनल हो, मर्डरर हो, और उसकी एविडेंस हो और सारा कुछ भी हो जाए, वो फिर भी एक्सट्राडाइट नहीं करते। क्यों? अगर उसकी सज़ा सज़ाए मौत है तो वो एक्सट्राडाइट नहीं करेंगे, क्योंकि उनके कानून के मुताबिक डेथ सेंटेंस नहीं होना चाहिए। तो वो किसी को वापस नहीं भेजेंगे जिस जिसको ख़तरा है सज़ाए मौत का, वो रखे कहेंगे जी सॉरी।
सजाए मौत।
यहाँ तक उन्होंने कहा अपने कानून तब्दील करें अगर आप इस किस्म की एक्सट्रेडिशन ट्रीटीज़ चाहते हैं कि हम उन लोगों को वापस भेज दें जो इस वक्त जो जो कि सज़ा उनके लिए है वो सज़ाए मौत है, तो कोई चांस नहीं है। अभी एतज़ाज़ अहसन साहब ये बात कर रहे थे, मैं सुन रहा था कि ये बड़े बेवकूफ़ लोग हैं जिस किस्म के ये फजूल बातें कर रहे हैं। ये तो एक सेकंड में लिए अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब ये वहाँ की अदालतों को और हुकूमत को कह दें कि वहाँ तो ये हो रहा है, तो वो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उनको वापस भेजेंगे। तो मैं सोच मैं समझ रहा हूँ ये सोची समझी ये गाली गलोच भी हो रही है ताकि आने का मौका ही ना मिले, आए ना तो अच्छा है। जा जाते जाते मुझे पता लंबी हो गई बात, जब मुशर्रफ साहब थे ना तो उन्होंने मियाँ साहब को दस साल के लिए भेज दिया था, मोहतरमा भी बाहर थी। जब वो बातचीत आगे बढ़ी और इन्होंने फैसला किया कि मोहतरमा के साथ अब बात आगे बढ़ानी है, नवाज़ के साथ नहीं बढ़ानी, मोहतरमा के साथ बढ़ानी है, 2008 7 2008 की मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ यही फैसला हुआ था कि मोहतरमा भी इलेक्शन के बाद आएंगी और नवाज शरीफ साहब का तो आना है ही नहीं।
जी,
तो मोहतरमा ने पहले तो अग्री किया, फिर बाद में उन्होंने यू टर्न ले लिया और उन्होंने कहा मैं तो जा रही। जब देखा ना कि अब मामला गर्म है इस वक्त, इस वक्त तो मेरा जाना बनता है, उन्होंने अपना मुआहिदा तोड़ दिया, उठ के आ गई, लाख बंदा चला गया। इसीलिए फिर आगे जो हुआ हुआ हुआ। तो बात वही है, ये बेहतर यही होता है कि बाहर भेज दें, और बेहतर इससे बेहतर क्या कि बाहर भेज के चुप ही करा दें। ये सबसे बेहतर स्ट्रेटजी होती है सियासी तौर पे अपने अपोनेंट्स के ख़िलाफ़। और ये मैं आपको बता दूँ, ये आज की बात नहीं है, तारीख अगर आप पढ़ेंगे नेपोलियन से लेके और भी बड़े लोगों से लेके कि सियासी एग्जाइल जो है,
जिला वतनी।
जिला वतनी जो है, ये पुराना एक तरीका है सियासी, अपने सियासी अपोनेंट्स को चुप कराने का। आ, आ, क्योंकि अगर आप समझते हैं कि उनको जेल में डालना और यहाँ से एस्केप करना या फिर जैसे यहाँ रहेंगे तो लोग मिलेंगे तो बातें निकलेंगी, तो इसलिए बेहतर ये होता है कि उनको कहीं जिला वतन वतन कर दिया जाए। और ये तारीख़ी एक सियासी अमल है, इसलिए मेरा ख्याल है अभी ये ऐसे ही चलेगा।